Hello friends, कैसे हैं आप सभी? आशा है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरे स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन होता है कि मैम पढ़ाई में मन कैसे लगे, तो मैंने सोचा आज इसी पे वीडियो बना लेती हूँ। ये इस वीडियो में मैं कुछ बातें बताऊंगी, ये स्टडी में ही नहीं, अगर अपनी रियल लाइफ में आप कहीं भी यूज करते हैं वहां भी आपके लिए बहुत यूजफुल है ये। और ये मेरा प्रॉमिस है आपसे, अगर आप इन चीजों को अपनी लाइफ में यूज करते हो तो आप देर देर सवेर कभी ना कभी सक्सेसफुल जरूर हो जाओगे। हो सकता है देर लग जाए क्योंकि बहुत सारी चीजें होती है हमारे आसपास, लेकिन कामयाब ना हो ये कभी ऐसा कभी नहीं हो सकता। ओके, तो कौन सी वो बातें हैं? तो पहली जो बात है वो है हमारी टाइम। Time is money. ये हमने बहुत लोगों से सुना है, बहुत जगह पढ़ा है कि टाइम ही धन है, और फिर भी इस बात को हम जानते हुए भी हमारा बहुत सारा टाइम दूसरी जगहों पे वेस्ट करते हैं। आपने कभी सोचा है हम सबसे ज्यादा टाइम अपना सोशल मीडिया, इंटरनेट पे वेस्ट करते हैं? वेस्ट करना, मैं ये नहीं कहती कि इसको आप यूज भी करते हैं, ऐसा नहीं, लेकिन आप वेस्ट ज्यादा करते हैं। हर एक नहीं, लेकिन बहुत से लोग। आ, आपको खुद डिसाइड करना है कि आपको कितनी देर, कितना टाइम या किन आ, कैसे इसको यूज करना है जिससे कि आपकी स्टडी पे इसका इफेक्ट ना हो। आप क्या करते हैं, पढ़ते रहते हैं, पढ़ते वक्त आप क्या करते हैं, मेरे को दस मिनट का ब्रेक चाहिए, बीस मिनट, पांच मिनट का ब्रेक चाहिए, तो आप उस टाइम में या वो करना है, फिजिकल कुछ भी एक्टिविटी करने की बजाय आप उसमें फोन में लग जाते हो और फिर कहते हो चलो पांच मिनट फेसबुक पे पोस्ट चेक कर लेता हूँ, व्हाट्सएप पे डी पी चेक कर लेता हूँ, और आप उसी में पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट टाइम निकाल देते हो। और ज्यादा भी होता है ऐसा, ज्यादा भी आप टाइम खराब कर देते हो, ये बिल्कुल नहीं। क्योंकि देखो एक चीज हमेशा ध्यान रखना, पढ़ने का टाइम अभी है, बाद में नहीं है। पढ़ने का टाइम अभी है, बाद में नहीं है। कामयाब हो जाओ, उसके बाद आपकी एक अलग ही, मतलब मैं ये प्रैक्टिकली आपको बता रही हूँ कि जब आप सक्सेसफुल होते हो और आपके पास आ, आपके पास अर्निंग के अच्छे सोर्स होते हैं, तो एक अलग ही रेप्यूटेशन होती है। ये नहीं है कि ये सब कुछ यही है, आपका बिहेवियर भी बहुत कुछ होता है। ओके, अब पहली बात तो थी इंटरनेट और सोशल मीडिया की, इसका आपको खुद डिसाइड करना है ये कि आपको इसको कैसे यूज करना है। मैं नहीं कह रही कि नेगेटिव ही है ये, सोशल नेटवर्क, इंटरनेट और सोशल नेटवर्किंग साइट्स, इनके बहुत सारे बेनिफिट्स भी है। इवन मैं पेरेंट्स को भी यही सजेस्ट करती हूँ कि अपने बच्चे को इंटरनेट यूज करने दो, लेकिन उनको ये सिखाओ कि कैसे यूज करना है। ओके, दूसरा, जिस दिन से भी आप कॉलेज जाने शुरू करो, जिस दिन से भी आप स्कूल जाना शुरू करो, उस दिन से अपने दो घंटे एक घंटे जो भी पढ़ने के लिए निकाल लो, ठीक है। बच्चे कहते हैं कि मैम कॉलेज शुरू हुआ, स्कूल शुरू हुआ, उस टाइम तो पढ़ने का मन ही नहीं करता। देखो हमारा जो कॉन्शियस ब्रेन है उसको सिग्नल भी हम ही देते हैं। अगर हमने अपने ब्रेन को ये कहा कि मेरा मन पढ़ाई में लगेगा तो आपका मन पढ़ाई में लगेगा। अगर आपने अपने ब्रेन को ये कहा कि मेरा मन पढ़ाई में नहीं लगेगा तो आपका मन पढ़ाई में बिल्कुल नहीं लगेगा। ओके, तो आपको जो आपका ब्रेन है उसको सिग्नल ही ये देना है कि हाँ मुझे एक घंटा या दो घंटा कॉलेज के फर्स्ट डे से, स्कूल के फर्स्ट डे से अपनी स्टडी के लिए निकालना है। उसके बाद चाहे कुछ भी हो, फ्रेंड्स ये कहे क्या पढ़ लोगे, बहुत टाइम बचा हुआ है, जो भी व्हाटएवर। देखो जब आप धीरे धीरे पढ़ोगे तो आपकी क्या स्कूल में, जैसे आपने आज फर्स्ट डे से पढ़ना शुरू कर दिया, आपने जो लेक्चर हुआ स्कूल या कॉलेज में आपने उसी दिन अपना कवर कर लिया, रिवीजन कर लिया, इससे एक आपकी जो परफॉर्मेंस स्कूल में इंप्रूव होगी तो आपका कॉन्फिडेंस भी इंप्रूव होगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है। और सेकंड जो चीज है, देखो कॉलेज में तो बच्चे क्या करते हैं, चलो स्टडी का वो एग्जाम से एक दो दिन पहले पढ़ लेंगे, अभी कोई वो नहीं है। हम भी शायद ऐसा ही करते थे, बट नहीं, क्योंकि ये चीज मैंने प्रैक्टिकली फेस की हुई है कि कई बार सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि आप अपनी पढ़ाई में मन भी लगाना चाहते हो तो आप नहीं लग पाता। ये मैं सच कह रही हूँ आपको कि मैंने भी एक टाइम जब when I was in B Tech तो मैंने सोचा था कि चलो ठीक है, जब एग्जाम आएंगे उससे एक दो दिन पहले अच्छे से पढ़ाई कर लेंगे, अब जो जैसे चल रहा है चलने दो। लेकिन कुछ सिचुएशंस ऐसी आई कि मतलब मैं अपनी उस स्टडी में कंसंट्रेट नहीं कर पाई। तो हमें पॉजिटिव ही नहीं नेगेटिव भी सोचना है, ठीक है, पॉजिटिव ही नहीं नेगेटिव भी सोचना है कि अगर ऐसा कुछ होता है तो तो बेटर है मैं अपने काम को, अपनी स्टडी को थोड़ा थोड़ा अच्छे से अभी से ही कवर करता हुआ चलता हूँ। ठीक है, सो ये थी आपके टाइम से रिलेटेड बातें। सेकेंड जो चीज है हमारी वो है हमारी हेल्थ। देखो अगर आपकी हेल्थ सही है तो आपकी लाइफ की अस्सी परसेंट प्रॉब्लम सही हो जाती है। ठीक है, अस्सी परसेंट समझते हो ना, हंड्रेड में से अगर अस्सी परसेंट प्रॉब्लम आपकी चली गई तो आपके पास कितनी बची, बीस परसेंट प्रॉब्लम्स। और बीस परसेंट प्रॉब्लम्स तो ऐसी होती है कि बिना बुलाए आ जाती है, आपको भी नहीं पता होता। ओके, अब देखो हेल्थ में आजकल पता है क्या, बच्चे नौ बजे तक छुट्टी वाले दिन या फिर जो लेट कॉलेज वगैरह जाते हैं या स्कूल भी उसी टाइम उठेंगे, बस रेडी हो चले जाओ। और मेरी एक स्टूडेंट है, उसको मैं हमेशा कहती हूँ वो लेट उठ, उसको लेट उठने की हैबिट है, मैं उन्होंने उसको बहुत समझाई बेटा जल्दी उठा करो। पता है मेरे को एक बात कहती, अभी वीडियो देखेगी तो कमेंट करना, समझ गए होगे कि मैम कुछ भी करवा लो आप मुझसे, लेकिन आप मुझसे ये मत कहा करो कि जल्दी उठा करो, है कि वो उसका हमेशा यही यही बात होती कि मैम कुछ भी आप मेरे से कोई काम कहो मैं कर दूंगी, लेकिन आप मुझे ये मत कहा करो कि जल्दी उठो। देखो मैं सबको यही कहती हूँ कि जल्दी उठो, वो आपने सुना ना, early to bed early to rise make makes a man healthy wealthy and wise, तो वो बात बिल्कुल सही है। देखो सुबह की जो ऑक्सीजन होती है वो प्योर होती है, ठीक है। दिन के अकॉर्डिंग सुबह की जो ऑक्सीजन होती है वो प्योर होती है, और जब वो ऑक्सीजन आपकी बॉडी में जाती है तो जब वो बॉडी सेल्स को मिलती है तो उनमें एक एनर्जी आती है जो आपके पूरा दिन आपको एक्टिव रखती है। ओके, तो देखो अगर आपने कुछ भी नहीं, मतलब आ, मैं तो कहती हूँ कि आपको पंद्रह बीस मिनट आपको फिजिकल वर्कआउट या जो भी मॉर्निंग वॉक है तो योगा है तो कुछ ना कुछ करना चाहिए। फिर भी अगर आपके पास टाइम नहीं है तो थर्टी मिनट्स का भी तो नहीं है, फिफ्टीन मिनट्स फिफ्टीन मिनट्स का भी नहीं तो ओनली फाइव मिनट्स अपनी छत पे जाइए, दौड़ लगाइए, ठीक है, जिससे वो ऑक्सीजन आपकी बॉडी के अंदर जाएगी और आपके लंग्स स्ट्रॉन्ग होंगे और लंग्स जो बॉडी सेल्स को ऑक्सीजन मिलेगी, आपको एनर्जी मिलेगी। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। एक्चुअली मैंने दो तीन महीने योगा करना छोड़ दिया था तो मुझे ऐसा लगने लगा कि जैसे मैं बीमार सी रहने लगी हूँ। मैंने सोचा कि क्या रीजन है इसका कि मेरे को कभी इतना वो नहीं लगा कि जब मैंने योगा छोड़ा कुछ दिन मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ, फिर मुझे लगा कि मैं बहुत थकी रहती हूँ या मेरे अंदर इतनी बॉडी में इतनी एनर्जी नहीं है जितनी पहले है। फिर मैंने सोचा कि मैंने योगा छोड़ दिया, शायद ये उसी वजह से हो रहा है। फिर मैंने योगा दोबारा स्टार्ट किया। चाहे आप कुछ भी हो जाए, मुझे थर्टी मिनट्स मेरे योगा के ही है। तो आप इसको खुद भी करिए और फिर मुझे जरूर बताइए कि आपने अपनी बॉडी में क्या डिफरेंस देखे, ठीक है, कि जब आप योगा कर, आपने कंटिन्यूसली तीन चार महीने योगा किया फिर आपने छोड़ दिया। ये मेरा एक्सपीरियंस है कि जब आप सुबह जल्दी उठते हो, योगा वगैरह करते हो, तो आप पूरा दिन ज्यादा काम कर पाते हो। ओके, तो आपको अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है और देखो किसी के लिए नहीं, खुद के लिए। हम अब एक चीज और भी बड़ी दिक्कत है बच्चों की, बच्चों की क्या हम सबकी ही बनती जा रही है, जंक फूड, फास्ट फूड, मतलब हमें पता रेपुटेशन लगती है। सच सच कह रही हूँ, मेरे एक बार क्या हुआ कि मेरे आ, मैं पढ़ा रही थी तो मैंने अपना एक स्टूडेंट देखा, वो बाहर बैठ के पेप्सी के साथ सेल्फी ले रहा था। और ऐसा नहीं कि मैंने उसको पहली बार ही देखा था, लेकिन उसको एक दो बार पहले भी देखा था, पर मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। फिर मैंने उसको मैंने देखा कि इसको शायद ये चीजें मतलब जैसे फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक के साथ फोटो लेना, पिज्जा, बर्गर, इनकी फोटो अपलोड भी बड़ा करता था डी पी में। जैसे किसी रेस्टोरेंट में बैठा है पिज्जा खा रहा है तो उसकी भी फोटो बड़ी डी पी पे होती थी। तो मैंने उसे बुलाया एक दिन कि आप ये पेप्सी के साथ ऐसे क्यों फोटो ले रहे हो? तो उसने कहा मैम बस ऐसे ही। मैंने कहा कि आप आपने एक बार डोमिनो मतलब पिज्जा के साथ भी फोटो डाली हुई थी, आपको क्या मतलब क्या लगता है ये सब? बोले मैम कुछ नहीं, बस आजकल सब ऐसा ही करते हैं। सब क्या करते हैं उससे आपको मतलब नहीं है, आपको केवल अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है। ये जो चीजें होती है ना, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, पेस्ट्रीज वगैरह, इनका जो जी आई होता है ना बहुत हाई होता है। जी आई यानी कि इनका जो जी आई होता है बहुत हाई होता है, यानी कि आपकी बॉडी को एक बार तो एनर्जी देते हैं, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद आपको ऐसा कर देते हैं कि आपको दोबारा फिर ऐसा लगता है कि आप दोबारा कॉफी पीनी चाहिए या चाय पीनी चाहिए या चॉकलेट खानी चाहिए जिससे कि मेरी बॉडी को एनर्जी मिले। आपको वो खाना खाना है जिनकी लो जी आई हो, यानी कि जिनको खाने से आपको धीरे धीरे एनर्जी तो बेशक मिले, लेकिन वो आपको लंबे टाइम तक उस एनर्जी से आप काम कर पाओ। ओके, यानी कि आपको वो खाना खाना है जिसमें विटामिन, प्रोटीन्स भरपूर मात्रा में हो। आपको पानी पीना है छह से सात गिलास, अगर हैबिट नहीं बन पाती स्टार्टिंग में तो आप पीना, आपको लगता है कई बच्चों को प्यास नहीं लगती, कहते हैं कि मैम प्यास ही नहीं लगती, तो आप स्टार्टिंग में पीना शुरू करो तीन गिलास, चार गिलास, पांच गिलास, फिर धीरे धीरे आपको हैबिट बनती चली जाएगी, अपने आप ही आप, आपको प्यास लगेगी। ओके, तो आपको क्या रखना है, टाइम मैनेज करना है, अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है। उसके बाद एक चीज आती है थर्ड, सबसे ज्यादा जरूरी, आप में रेगुलरिटी होनी चाहिए। जब तक आप में रेगुलरिटी नहीं होगी, आप कितने इंटेलिजेंट हो, कितने ही आपका अच्छा I Q हो, आपके लिए चीजें, आपके लिए सक्सेस पाना इतना इजी नहीं होगा। देखो, एक नॉर्मल बच्चा भी, मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, मेरे पास एक स्टूडेंट आता था, वो बहुत बहुत वीक था अपनी क्लास के अकॉर्डिंग, बहुत पीछे था वो, मतलब उसका उसकी फिर उसकी टीचर से मैंने एक्चुअली मैंने उसको बेसिक्स, उसके बेसिक्स क्लियर नहीं थे, मैंने उसको बेसिक्स क्लियर करवाना शुरू किया और उसको एक एक महीना लग जाता था एक एक टॉपिक कवर करने में, मतलब मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती थी उसको चीजें समझाने में, एक एक वीक लग जाता था कई बार, तीन तीन चार चार दिन लग जाते थे कई बार। तो स्टार्टिंग में ऐसा हुआ, ऐसा नहीं है कि बाद में, स्टार्टिंग में ऐसा हुआ। उसकी स्कूल में भी परफॉर्मेंस एक दो महीने तक बहुत डाउन रही, दो महीने तक, तीन महीने तक, जब तक वो मेरे साथ पढ़ता था। और उसकी टीचर से जब मैंने बात की तो उसके टीचर ने एक बात की, सबसे ज्यादा कमजोर, ये क्लास का सबसे ज्यादा मैथ्स में वीक बच्चा है। मेरे को ये चीज बहुत फील हुई कि उसके पेरेंट्स ने भी बोला, कंप्लेन की कि हम आपके पास पढ़ने के लिए भेजते हैं। फिर मैंने उनको एक बात बोली कि अभी जो बेसिक्स है वो हम क्लियर कर रहे हैं अभी इसकी, तो आपको भी अपने जो भी आप टॉपिक पढ़ते हो जो भी, उसको बेसिक्स अच्छे से लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद, और पता है आपको क्या हुआ, उसकी मैंने उसको एक ही बात बोली कि बेटा रेगुलरिटी मत छोड़ना, आपको दो घंटे मैथ्स हर हाल में करना। और उसने मेरी बात मानी भी। और you won't believe, जब उसका सेशन, ये जो आपके सिक्स मंथ्स में एग्जाम्स होते हैं, सेशनल एग्जाम्स, जब उसमें उसका रिजल्ट आया ना, तो he scored seventy four marks in maths, ठीक है। His teacher was also surprised, यानी कि जो बच्चा वो जिसके लिए वो ये कहती थी कि क्लास में सबसे ज्यादा वीक है और फिर वो सेवेंटी फोर marks गेन लेकर आ रहा है, तो अच्छा तो लगेगा ही ना। तो किस वजह से? केवल रेगुलरिटी की वजह से। तो आप अपने आसपास कितने ही लोगों को देख लीजिए, उनके अंदर एक रेगुलरिटी थी। अब्दुल कलाम हो गए, बिल गेट्स, स्टीव जॉब्स।